नमस्कार मैं हूँ नेहान आप सभी को रक्षा बंधन की धेरो धेरो शुपकामना है इस खास मौके पर हम सुरक्षा का एक ऐसा बंधन लेकर आए हैं जिसके जरिये आप ना सिर्फ अपने निवेश पोटफोलियो को बलकि अपने भविश्य को भी वित्तिय सुरक्षा की मदद से 14 बेहतरीन शेयर बताएंगे जिन में निवेश से आप अपने पोटफोलियो को दे सकते हैं मजबूत सुरक्षा तो पेश है हमारी खास पेशकष सुरक्षा बंधन तो हमारी इस खास पेशकष में जिन एक्सपर्ट्स के पैनल को हमने चुना है जो आज ये बीड़ा उठाएंगे कि आपके पोटफोलियो को सुरक्षा प्रदान हो और निवेश का आशिरवाद मिले उससे हम आपका फटा-फट परिचय करा देते हैं हमारे साथ आज गेस पैनल में है प्रॉफिट माज सेक्योरिटीज के अविनाज गुराक्षकर जी ट्रेट स्विफ्ट ब्रोकिंग के संदीब जैन साब का भी साथ आज हमें मिला है आनुराथी सेक्योरिटीज के सिधार सिदानी ग्लोब कैपिटल के हिमानशो गुपता, आरके ग्लोबल के राकेश बंसल जी, चॉइस ब्रोकिंग के सुमित बगडिया और जानी मानी मारकेट एक्सपर्ट सेमी भामिक जी भी आज हमारे साथ इस शो का हिस्सा है आप सभी एक्सपर्ट का धन्यवाद कि आप हमारे साथ आज जुड़े हैं इस खास मौके पर और चलिए फटा-फट अब हम शुरू करते हैं शुरुआत हम करेंगे सिमी जी से, सिमी जी सबसे पहले तो रक्षा बंधन की धेरोशुप कामना है मैं मैं बताईए आज आप कौन सा वो नायाब बंधन लेकर आई हैं धागा लेकर आई हैं जिससे हमारे जितने व्यूर्ज हैं उनके पॉर्टफोलियो को सुरक्षा प्रदान हो सबसे पहले तो आपको भी और आप मेरे सारे पैनलिस जो यहां पे मैं देख रही हूँ सभी को और सारे जी बिजनेस के सारे जो मेंबर्स हैं सभी को मेरे तरब से बहुत-बहुत रक्षा बंधन की शुप कामना है अब मैं दो स्टॉक चूज कर चुकी थी मैं आज के लिए तो मैं दोनों स्टॉक की साथ बता देती हूँ एक तो मेरा पहले पास आऊंगी पहले आप एक स्टॉक बता देजे ठीक है तांक यू तो मेरा जो पहला स्टॉक होगा वो थोड़ा सा पुजिशनल है मैं 1-3 रेशियो में रिटर्न मिलेगी और बहुत ही शौट तम में रिटर्न देखने को मिलेगा ऐसा मैं एक्सपेक कर रही हूँ स्टॉक मोमेंटम में है और आज के आज ब्रेकाउट आया है स्टॉक का नाम है 1891 वो भी आज ही के आज क्रॉस किया है स्टॉक अभी 1900 के पार है और मुझे लगता है कि यहां से मिनिममं 1500-200 पॉइंट का रैली तेजी यहां पर देखने को मिलना चाहिए पहला टार्गेट 1950-1970 दूसरा टार्गेट 2000 के ऊपर यह स्टॉक जाके सेटल करेगा आज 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 आपकी तरफ से कौन सा सुरक्षा कवच हमारे दर्शकों को आप देने वाले हैं पहले तो सभी को आपको जी विजनस के सारे वियोर्स को रक्षा बंदन के हार्दिक शुपकामने है और देखिए जो पहला मेरा सुरक्षा कवच है कमिन्स इंडिया कमिन्स पर खेदारी की राये है तो इसको इस तरहों पर करेक्षन पर एक्यूमिलेंट करते रहें मुझे नहीं लगता है क्योंको बहुत बड़ी डीप करेक्षन आएगी अभी हम देखें तो 1247 पर 47 के राउंड चल रहा है इंस तरों पर करेक्षन पर खेदारी की राये है ग्यारा सो पचास का एक क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप रहा है और यहां पर मुझे लगता है कम से कम भी टार्गेट रखें तो 1500 प्रस के टार्गेट के लिए कमिन्स इंडिया में नेवेश की राये होगी और यह है मेरा पहला सुरक्षा का बज़ चलिए अब बढ़ते हैं अविनाश जी की तरफ अविनाश सर स्वागत है आपका हमारी इस खास पेशकर्ष में सर बताईए आपकी तरफ से पहला सुरक्षा बंधन स्टॉक कौन सा होगा पहले तो नेया आपको और आपके पूरे जी बिजनस टीम को मेरी तरफ से भी रक्षा बंधन के शुब कामना है सारे पैनलेस को भी रक्षा बंधन की शुब कामना है मेरा जो स्टॉक है वो बेजिकली एग्रो केमिकल में एक ग्लोबल MNC कमपनी है जो कमपनी का नाम है United Phosphorus Limited हमको लग रहा है कि देखे कमपनी ने पिछले साल बहुत दमदार नंबर दिखाये थे अगर देखे तो margin front पे, revenue front पे उनके जो products है वहाँ पे काफी अच्छी तरक्की की है इंडिया में भी काफी बड़ा बिजनस है मैनेजमेंट ने ये भी का एक post conference call की margins और भी improve होने की शमता रखते है तो मुझे लग रहा है कि ये stock अभी current levels पे काफी attractive लग रहा है आज पैनल में शामिल जैन साब वैसे तो आपके gems हमाई दर्शकों के portfolio को चमकाते रहते हैं लेकिन आज रक्षा बंधन जो हम खास पेशकर लाए हैं उसमें आप क्या खास stock लेकर आए हैं बिल्कुल, first of all आपको सिमी जी को happy रक्षा बंधन और सारे viewers को, सारे फैनलिस्ट को happy रक्षा बंधन और आपने सही काज gems से रोज चमका रहे हैं और वो small cap और mid cap stocks लाता हूं है जेनरली और जेनरली nano caps भी होते हैं और micro caps भी होते हैं बट आज जो stock लाया हूं है वो सबसे बड़ी company माननी जी और world की one of the largest banks होने वाली है, conglomerate होने वाले financial conglomerate वो है HDFC bank limited, HDFC और HDFC bank का जो merger है वो होने के बाद देखिए बहुत बड़ी synergy होने वाली है और मैं वैसे भी HDFC limited एक ऐसी company है जिसको मैंने मस्ती के पाट साला में बुला कि अगर एक company मुझे चाहिए तो HDFC limited है, वैसी company है ये, आज even hold करके रख सकते हैं, private sector banks पर हम extremely bullish मुझे लगता है कि इससे बढ़िया बंदन, इससे बढ़िया सुरच्चा, portfolio को long term के हिसाब से भी कोई नहीं दे सकता है बिल्कुल stock को लीजे, murder का इंतजार है, बहुत बड़ी synergy मिलेगी और बहुत बड़ा correction वावा, stock में 1725 के level से अच्छा कासा नीचे आया हो है और downside risk मुझे बहुत कम लगती है, तो आराम से 1650, 1690 के targets के लिए hold किजे और वैसे ये company हर साल 20% से grow करती है, तो ये माने कि 15-20% का return annualized basis पे long term में ये stock देगा, तो ये buy and forget वाली story है और अभी के लिए मैंने targets देगा बिल्कुल, point taken, चलिए अब बढ़ते हैं आगे सिधार सिधानी जी की तरफ सिधार जी आप जाने जाते हैं, बहुत मज़ेदार themes पर आप stocks अकसर Zee Business पर लेकर आते हैं, लेकिन आज जो रक्षा बंधन पर हम खास पेशकश लाए हैं इसमें भी कोई theme आप चुनके लेकर आए हैं या कोई बिल्कुल सुरक्षा stock आज आप हमारे दर्शकों को gift करने वाले हैं Good afternoon, Nihal and happy रक्षा बंधन सभी को बिल्कुल सुरक्षा की जब बात हम करते हैं, तो सबसे पहले चीज़ जो हमारे जहन में आती है अगर अगर आपको रखना है तो वह है Technology पर, persistent systems जो जो consistent परफॉर्मर है टेक्नोलोजी का शेर क्योंकि भरोसा अगर चीए तो टेक्नोलोजी पर जरूर रखना पड़ेगा, persistent system वह company है जिस पर खरिदारी की राया है IT services में cloud, data, products और बहुत कुछ सारे sectors को cater करती है specially BFSI को FY22 पिछले साल में जो revenue growth पूरे साल में consistently हमने देखा 35% से grow हुआ है net debt free, double digit revenue return ratios 20% के करीब 130 clients और 1370 million dollar का total contract value persistent system, consistent performance भरोसा रखे, सुरक्षा यही stock देगा, target होगा 4290, 4300 के करीब का target होगा, persistent systems चलिए हिमान्शु जी अब आपकी बारी है जरा बताईए आप कौन सी खास पेशक्रश लेकर आए हैं बतौर stock आज आपको सभी दर्शितों को सभी पैनलिस्ट को रक्षा बंदन की हार दिक्षुप कामना है देखिए जो मैं stock लेकर आया हूँ, stock का नाम है क्रिसिल और मैं as a hitman जाना चाहता हूँ अपने अकरामक अंदाज के लिए मेरा मानना है कि यह stock जो कि नाकेवल आपको सुरक्षा देगा बलके बहुत अच्छा return भी deliver करने का potential रखता है एक globally diversified analytical company है जो कि as a matter of fact इंडिया की number one rating agency है, सभी देशों में फैली हुई है 40-41% Northern America, 28% Europe, 28% इंडिया में इसका business है, essentially global की एक subsidiary है जिसका पूरी तरह से globally इस company को फाइदा मिलता है, expertise मिलती है काई ना काई team business divisions में फैला हुआ है पहला basically rating business है, दूसरा important है अपना credit rating का research का और तीसरा finally advisory business है एक net debt free company है, लगभग 39-30% का return on equity 40% का return on capital employed और charge पर बहुत strong levels पर यह stock अभी काम कर रहा है मुझे लगता है कि current level space में खरिदारी करें, 6 महीने का अगर आप नजरिया लेकर चलते हैं तो क्रिसल में 4000 रुपे तक के target साते होई नजर आ सकते हैं तो ये मेरी तरफ से आज एक सुरक्षा बंधन stock रहेगा क्रिसल इंडिया चलिए तो हिमानशु जी की तरफ से क्रिसल पर सुरक्षा बंधन stock निकल कर आया दर्शकों के लिए लास्ट बट नॉट दिलीस्ट हमायर साथ सुपर हिट सुमिट जी है जो अपना सुरक्षा बंधन stock खास आपके लिए लेकर आए है सुमिट जी स्वागत है बताईए आ चुका है और यह आने वाले 6-12 मेले के अंदर इस बारी एक बढ़िया और एक बड़ा मूव उपर की तरफ दिखाने वाला है जिन्होंने ले रखा है वो लोग होल्ड करें जो लोग फ्रेश खरदारी करना चाहते हैं वह कोई भी डिप आता है लेंटी में यहां से 850-830 की तरफ दिप्स में खड़दरी करें लेंटी के अंदर आने वाले समय में बढ़िया मूव उपर की तरफ देखने को मिलेगा जिसके दे में को लगता है कि 2000 के टागेट तो short to medium term के होंगे और 2000 के level break होने पे 200 रुपे तक के level आने वाले समय में लेंटी में देखने को मिल सकते हैं 1700 का इसके अंदर stop loss लगा सकते हैं वैसे यह portfolio वाला counter है तो नीचे में everything करके चलेंगे तो जादा बेटर रहेगा लेंटी मेरा pick रहेगा चलिए तो L&T जो है पहली pick सुमिझ जी की तरफ से आई है तो हमारे 7 experts ने आपको 7 बहतरीन सुरक्षा बंदन stock लें लेकिन यह show यहां नहीं खत्म हो रहा हम आपके लिए कुछ और भी खास लेकर आए हैं तो सिमी मैम आपने पिरमल enterprises पहला सुरक्षा बंदन गिफ्ट तो दे दिया अब आपका दूसरा गिफ्ट कौन सा होगा हमारे दर्शकों के लिए नहीं हाँ दूसरा stock जो मैंने चूज किया वो mid cap IT से ही है क्योंकि मैं भी मानती हूँ कि IT sector as a whole current level से बहुत ज़्यादा downside शो नहीं करेगा और मैंने ऐसा stock चूज किया है जिसमें मुझे confidence बहुत है stock perform नहीं कर रहा है कंसलिडेशन फेज में है पर breakout आने का कोशिश कर रहा है और breakout मुझे लगता है आज से कल के बीच में आ जाना चाहिए stock का नाम है KPIT Technologies KPIT Tech NAC code है उसमें खरीदारी करने का सला होगा तो KPIT Tech में मुझे लगता है कि current level से खरीद कर चलिए यह stock अच्छा रिटर हैंसम रिटर्न करेंट लेवल से जनरेट कर सकता है 561 इसका स्विंग हाई है और कंसलिडेशन फेस का जो रेंज रेस्टेंस है वो 561 के उपर है तो current लेवल पर 548-47 के असपस है यहां पर चोटा quantity उठाई है 561 जब क्रॉस करेगा तब आड़ान कर लीजेगा क्योंकि मुझे लगता है कि इसमें 600-620 का टार्गेट 15-15-20 दिन से एक मेने के बीच में आ जाना चाहिए तो KPIT टेक मेरे तरफ से स्टॉक होगा मेरा दूसरा स्टॉक रक्षा बंधन के लिए सूरक्षा बंधन पीक है मेरा और इसमें स्टॉपलास 515 का लगा के चलेंगे 600-620 का टार्गेट होगा विदिन बन मैक्सिमम ओके तो सिमी जी की तरफ से पीरमिल इंटर्प्राइज़ और KPIT टेक ये दो सुरक्षा बंधन स्टॉक निकल कर आए हैं बारी आती है बंसल जी की बंसल जी आपने अपनी पहली पिक बत और कमेंस को चुना बताईए आपका दूसरा सुरक्षा बंधन स्टॉक कौन सा हो गया नया दूसरा सुरक्षा बंधन स्टॉक जो है वो मैं लाया हूँ माइक्रो कैप स्टॉक है कंपनी का नाम है विनायल केमिकल विनायल इंडिया साथ सो करोट से थोड़ी सी नीचे की मार्केट कैप है डेट फ्री कंपनी है और थास बात क्या है कि इसका जो प्रमोटर है नया वो पीडी लाइट है प्राइस टो अर्निंग 19 की मार्केट कैप टू सेलस दे चो 0.77 की ROC 55% ROE 40% और mutual fund में इसकी investment है वर्ट 78 करोट की तो इन स्तरों पर correction पर अगर कभी गलती से मार्केट में स्टॉप 330-335 के राउन मिल जाए तो वो भेतरी इंस्तर है 310 रुपे का और closing बिसे स्टॉप रोस लगाना चाहिए और मुझे लगता है 6-8 मिने में इसली 500 प्रस के लेवल यहां पर देखने को मिलेंगे तो विनायल केमिकल विनायल इंडिया है मेरा दूसरा सुरक्षा बंदन स्टॉप तो राकेश जी की तरफ से कमिन्स और विनायल इंडिया आज आपके लिए हमाई दर्शकों के लिए खास सुरक्षा बंदन पिक्स जबरदस निकल कर आई है बारी आती है अविनाश सर के अविनाश सर आपने अपना पहला भरोसा तो युनाइटट फॉस्फोरस में दिखाया है दूसरी कोई अलग थीम होगी अलग सेक्टर होगा हा निया इनफेक्ट बूसरा जो मिटकश टॉप मैंने सिलिक किया है वो अटो कंपोनेंट कंपनी है और कंपनी का नाम है गेब्रियल इंडिया लिमेटेड बेजिकली शॉक एब्सॉबर्स और चैशी सपोर्ट सिस्टम्स बनाते हैं जो प्रड़क्ट है वो नॉट ओनली टूविलर में जाता है फोर विलर्स ट्रैक्टर्स कमर्शल वेहिकल में जाता है करीबन 204 है तो ये डेफिनेटली एक अच्छा मिट्कैप पिक है हमारी तरफ से ओके तो लंबी अवधी के लिहास से गैब्रिल इंडिया पर है भरोसा अविनाश जी का और अच्छा खासा मुनाफ़ आपको यहां पर देखने को मिल सकता है एक से सवा साल अगर आप इसे रखके चलते हैं तो संदीब सर अब आपकी बारी है बताइए HDFC बैंक आपकी पहली पिक थी अगला आपकी तरफ से कौन सा चमचमाता हुआ स्टॉक सुरक्षा बंधन स्टॉक निकल कर आ रहा है बेकुल फस्ट अफॉल थाइंक यू राकेश जी फर विनाइल केमिकल यह स्टॉक मेरा वर फेबरेट्स है उन्होंने जबर्दस लॉजिक दिया है पीडी लाइट ग्रूप है चार से पाज़र मैं जेंश में और S.P.L. में दिया यह स्टॉक को अब मैं जो स्टॉक लाने जा रहा हूँ है GSFC और यह स्टॉक को मैंने 2022 के सुपर स्टार में भी दिया special show में यह stock को दिया था मैंने और GSFC गजब के results दिया और इस बड़ देखें अच्छे results के अगर आगास किया है कोई company एगरी chemical space में और एग्रो इन्पूट के space में तो वो GSFC था 138 करोड का पैट जून 2021 में उसके सामने 356 करोड का पैट और आप देखें इस company की significant holdings किसा है GNFC में भी तो मुझे बहुत बढ़िया लगते है इस टॉक पांच 6 के multiple पे डेट परसंट का dividend yield 21% की profit की कैगर रही है और shareholding pattern बहुत impressive FISDI इसका घजब का वरोशा करीब 33% इसमें shareholding FISDI इसकी अधर देखें शेरोल्डर डेफिनेटल गुजराद की PSU है तो मुझे लगता है कि स्टॉक को बिल्कुल लेना चाहिए इन levels पे और आराम से ये स्टॉक 199 का पहले highs दिखाया हुआ है वहाँ से अगर correct भी अभी किया हुआ है 160 के लगबत तो मुझे बहुत attractive लग रहा है 190 का पहला target और 210 का दूसरा target और आने वाले कई सालों के लिए ये स्टॉक आपके portfolio का सुरक्षा करेगा और मुझे लगता है ये भी buy and forget story है मेरे इसाफसे जैसा मैंने पहला स्टॉक दिया था HFC चलिए तो सालों साल सुरक्षा प्रदान करने वाला GSFC जैन साब की दूसरी पसंद आज बनकर आया है सिधार जी persistence systems के बाद अब आपका भरोसा कहां पर है कहां हमारे दर्शकों को अपने निवेश portfolio में सुरक्षा प्रदान करने वाला stock मिलेगा निया ये stock भी पी से ही शुरुआत होती है और सही माइनों में अगर कोई बिमार हो गया तो यह सुरक्षा देने वाली कंपनी इसके products सुरक्षा देने वाली कंपनी है और यह कंपनी है polymedicure यह medical equipment वगेरा बनाने वाली company polymedicure इस पर खरिदारी की राए है top three cannula manufacturer है in the world cannula मतलब जब आईवी फ्लूइट चलाते हैं तो आईवी फ्लूइट का जो needles का पूरा जो set होता है उसको cannula बोलते हैं और वह polymedicure top में आता है worldwide 10% का world market share है polymedicure का भारत का सबसे पहला indigenious company है जिसने dialyzer manufacture किया है dialysis होता है उसका जो machine बनता है वह polymedicure ने सबसे पहले भारत में बनाया है largest export devices करते हैं 60% के उपर exports है और मैं मानता हूं कि जिससाब से export 100-100% चे ग्रो हो रहे हैं पिछले quarter में दमदार scope polymedicure पे एक सो सांट से ज़्यादा patent होने बागी है 300 से जादा patent already हो चुके है और 2-3% margins में भी expansion हो सकता है polymedicure सही माहिनों में सुरक्षा देने वाले company इसको खरीदना चाहिए टार्गेट रखना चाहिए 902 902 चलिए से दार जी की तरफ से दूसरा सुरक्षा बंदन stock polymedicure और 12 महीने यानि साल भर के लिहाज से going forward टार्गेट 900 के पार जाता हुआ दिखाई दे रहा तो सुरक्षा भी और निवेश के जरीए अच्छी कमाई का भी भरोसा है polymedicure में चलिए अब बढ़ते हैं आगे हिमानशु जी के पास और हिमानशु जी क्रिसल आपकी पहली पसंद रहा आज हमारे खास पेशकुष में बताइए दूसरी बेस्ट पिक आपकी बतार सुरक्षा बंदन stock कौन सी होगी जी नेहाजी तो देखिए अमूमन मैं शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कॉल्स काफी देता हूं लेकिन इस शो में मैंने चुने हैं कॉल्स जो की positional और long term के लिए पूटफोलियों के लिए और दूसरा stock है वो एक large cap stock है इंडिया में real estate का दिगज DLF नेहाजी देखिए मेरा ऐसा मानना है कि जो इंडिया में real estate की cycle है वो दस साल के बाद pickup होती हुए नजर आई है और DLF उन चुनिंदा stocks में से एक है जो कि इससे से बड़ा beneficiary होता हुआ नजर आ सकता है 75 साल पुरानी ये company है लगबद 330 million square feet area अब तक ये develop कर चुकी है सारे के सारा इसमें involvement है retail, commercial, rental बहुत है और charge पर जिस तरह का setup है नहा most importantly वो मुझे काफी पसंद है Nifty reality index काफी positive लगता है और DLF में मुझे लगता है कि यहां से अगर एक साल के लिए खरीदारी की जाए तो current levels लगब 370 रुपे के आसपास है, 6-8 महीने के लिए पहला एक target है 480-500 रुपे का और एक साल के लिए मुझे लगता है कि हांपर 620-625 रुपे तक के भी targets DLF में आते हुए नजर आ सकते हैं तो यह मेरी तरब से आज दूसरा सुरक्षा बंदन सौक है जो की जबरदस टेजी दिखाने के लिए तैयार है स्पेस में है भरोसा और DLF है हिमानशु जी की पसंद 6 महीने रखे, साल भर रखे, return दमदार ही मिलेंगे और सुरक्षा उसके साथ added benefit definitely है सुमिच जी हमारे पास साथ भी है सुमिच जी आपने एक सुपर हिट सुरक्षा बंदन तो L&T में दिया दूसरी पसंद कौन सी है मेरी दूसरी पसंद है टाटा पावर देखे टाटा पावर अभी consolidated कर रहा है पिछले एक महने में हमने देखा है स्टॉक ने एक sideways trend दिखा रहा है और ये 200 DMA के इर्थ गिर्थ कभी उपर कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे range bound में ये trade कर रहा है टाटा पावर में को लग रहा है कि आने वाने 6 प्लस मैनों के लिए खरदारी करना चीए यहां पर CMP में भी खरदारी कर सकते है और कोई भी 8-10 रुपे का अगर deep आता है तो lower levels पे इसके अंदर खरदारी करे 210 रुपया, 215 रुपया ये stock का नीचे में support बनेगा तो 210 का इसके अंदर डीचे में stock loss दगाना है अब उपर में जो target देखने को मिल सकते है जैसे ही है यहां से immediately कुछ दिनों में 235 का level तोड़ेगा तो 250 रुपया इसका पहला target बनेगा जो कि इसका medium term का target होगा 250 का level तूटने के बाद long term में 270 रुपय तक के level हमें टाटा पाउर में उपर की तरफ देखने को मिल सकता है तो दूसरा पीक मेरी तरफ से टाटा पाउर होगा 210 के stop loss से खंडारी करे 250 रुपया 270 रुपया यह दो लेवल उपर में आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है चलिए तो medium term हो, long term हो टाटा पार आपकी पोर्टफोलियो का हिस्सा जरूर होना चाहिए तो जैसे हमने आपसे वादा किया था कि सुरक्षा बंधन ये हमारे खास special show में हम आपके लिए 7 गैस आपके पसंदीदा गैस से 14 बहतरीन पिक्स लेकर आएंगे हमने अपना वादा निभाया है लेकिन इससे पहले कि हम रैप अप करें फटा फट हमारे जो साथ गैस है उन्होंने आपके लिए जो पिक्स दी है उसका एक क्विक रीकैप रख देते तो सिभी भामिक जी, पिरमिल इंटरप्राइज यहाँ पर मैम ने भरोसा दिखाया है 1845 का स्टॉप लॉस लगाना है गोइंग फॉरवड पहला टार्गेट साड़े 1900 का और अगला पड़ाव 1970 का देख रहा है और KPIT टेक यहाँ पर भी लंबी अवधी के लिहाज से खरदारी की रेकमेंडेशन निकल कर आई है बात करते हैं राकेश बंसल जी के सुरक्षा बंधन स्टॉक्स की सर का पहला भरोसा कमेंस में था खरदारी की रेकमेंडेशन और दूसरा विनायल इंडिया इन दोनों में ही खरीद की रेकमेंडेशन है पहले में 1500 का टार्गेट और दूसरे में 500 का टार्गेट आने वाले समय में दिख जाएगा अविनाश कुराक्षकर जी की तरफ से United Phosphorus और Gabriel India यहाँ पर खरदारी की recommendation आई है एक से सवा साल दोनों स्टॉक को आपको इतना समय देना पड़ेगा UPL में 900 का टार्गेट और Gabriel India में 204 तक का लेवल आपको आने वाले महीनों में साल भर में देखने को मिल जाएगा अब जैन साब की बात करते हैं इनकी तरफ से दो धमाकेदार सुरक्षा बंधन पिक्स निकल कर आई है पहली दिगज HDFC बैंक इसमें 6-9 महीने के लिहाज से 1670 एर इवेंचली 1720 तक का टार्गेट दिख रहा है और सिमिलरली GSFC में भी आपको 6-9 महीना देना होगा और यहाँ पर भी दमदार कमाई का पूरा भरोसा 190 के टार्गेट के साथ बनता दिख रहा है और आपको 490 तक का टार्गेट यहाँ दिखेगा वही पॉली मेडिक्योर बहुत बहुत बहतरीन तरीके से इन्होंने एक्स्प्लेइन किया कि क्यों यह आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा होना चाहिए रखिये जरूर सुरक्षा भी प्रदान करेगा और रिटर्न दमदार मिलेंगे हिमान्शू की तरफ से आज क्रिसल और डियलेफ यह दो पिक्स आज हिमान्शू गुपता जी की तरफ से निकल कर आई है चैचे महीने के लिहाज से बहतरीन रिटर्न चै महीने क्या साल भर भी रखेंगे तो अच्छी कमाई का वादा दोनों ही स्टाक्स में निकल कर आया है आज सुमित बगडिया जी की तरफ से आज L&T और टाटा पार इन दो बहतरीन स्टाक्स में आई है कमाई की रेकमेंडेशन 2200 का लंबी अवधी का टारगेट L&T में तो टाटा पार में मध्यम से लंबी अवधी के लिहाज से 2500 और 270 का इवेंच्वल टारगेट देखने को मिल सकता है चलिए हमारी खास पेशकश में इतना ही सिमी जी राकेश जी अविनाश सर संदीब जैन साहब सिधाज जी हिमानशु जी और सुमित बगडिया जी आप सभी महमानों का बहुत शुक्रिया आपने समय निकाला और इतने बहतरीन दिन पर आप हमारे साथ जुड़े हमारे वि फोलियों को सरक्षित भी रख सकते हैं और इसमें बहतरीन कमाई भी हो सकती थैंक यू सो मच चलिए हमारी इस खास पेशकश में इतना ही मुझे दीजे एजासत नमस्कार